Hey guys, welcome to another episode of GTA 5। तो यार आज की वीडियो में अपने को मिलने वाली है FEMALE MAFIA। तो यार आ जाओ चलते हैं। हाँ तो यार तुम्हें पता है एट लास्ट मेरे व्हाइट हाउस पे अटैक हो गया था, अटैक करवाया था FEMALE MAFIA ने, ये तो अपने को क्लियर हो गया था। पर यार इस अटैक के दौरान मेरा ये जो सिक्योरिटी इंचार्ज है इसको काफ़ी चोटें आ गई थी, ऑलमोस्ट ये मरने ही वाला था। अगर वहाँ पर मैं टाइम पे ना पहुँचता और इसको हॉस्पिटल ना लेके जाता तो यार ये पक्का मर ही जाता। पर यार इसको हॉस्पिटल ले जाने के बाद इसने मेरे को सारा सच बता दिया। इसने होश में आने के बाद अपने को बताया है कि यार इस अटैक के अंदर FEMALE MAFIA के साथ साथ ट्रेवर भी इन्वॉल्व है। बाकी यार मैंने बिल्कुल नहीं सोचा था कि यार ट्रेवर अपने साथ ऐसा करेगा। पर यार बोलते हैं ना कि यार जो बंदे की जैसी नीयत हो वो वैसी ही रहती है। तो यार अपन ने बहुत बड़ी गलती कर दी ट्रेवर को छोड़ के। तो यार मैंने अपनी पूरी सिक्योरिटी भेज दी है जो कि यार ट्रेवर को ढूंढ रही है। बाकी यार तुम देख पा रहे हो ये सिक्योरिटी इंचार्ज मेरे सीक्रेट एरिया में आ चुका है ताकि यार इसके ऊपर कोई और बंदा अटैक ना कर सके। तो यार अब जल्दी से मेरे को इस सिक्योरिटी वाले एरिया से, मतलब इस सीक्रेट एरिया से निकलना होगा और जाके FEMALE MAFIA के बारे में कुछ इंफॉर्मेशन निकालनी होगी। तो चलो यार अभी जल्दी से यहाँ से निकलता हूँ। बाकी यार तुम देख पा रहे हो इस सीक्रेट एरिया में भी मैंने काफ़ी तगड़ी सिक्योरिटी लगा दी है ताकि यार मेरे ऊपर भी कोई बंदा अटैक ना कर सके। वैसे तो यार कोई भी बंदा मेरे ऊपर अटैक नहीं कर पाएगा क्योंकि यार मैं बन चुका हूँ लॉस सैंटोस का military colonel. बाकी यार अभी तो मुझे बहुत टेंशन हो रही है कि यार ट्रेवर मेरे ऊपर दोबारा से कोई अटैक ना करवा दे। तो यार मुझे तो लग ही रहा था कि यार जितना भी प्लान है ना ये ट्रेवर का ही हो सकता है। तो चलो यार ये मैं मिलिट्री बेस के सीक्रेट एरिया से बाहर आ चुका हूँ। अभी मेरे को यार उस एरिया में जाना होगा जहाँ पर यार FEMALE MAFIA अपने को लास्ट टाइम मिली थी। मतलब लास्ट टाइम तो नहीं मिली थी, जहाँ पर अपने को FEMALE MAFIA के कुछ गार्ड्स मिले थे। यार अभी मैं उस लोकेशन पे जा रहा हूँ। तो यार आपको पता है कि यार जब अपन फेक पॉलिटिशियन को मारने गए थे तो यार गवर्नमेंट फैसिलिटी के अंदर अपने को कुछ FEMALE MAFIA की बंदियां मिली थी। तो यार मुझे लग रहा है कि यार उस गवर्नमेंट फैसिलिटी के अंदर ना और भी इंफॉर्मेशन अपने को मिल सकती है FEMALE MAFIA से रिलेटेड। तो यार मैं भी उसी लोकेशन पे जा रहा हूँ और वहाँ पर जाके अपन पूरी छानबीन करेंगे और जानेंगे कि यार अपने को वहाँ पर कोई FEMALE MAFIA से रिलेटेड क्लू मिलता है या फिर नहीं। मुझे लग रहा है कि यार उस बेस के अंदर ना, मतलब उस लोकेशन पे यार FEMALE MAFIA भी हो सकती है, इसलिए यार अपने साथ मैं काफ़ी तगड़ी सिक्योरिटी लेके जा रहा हूँ। तुम देख पा रहे हो यार यहाँ पर मेरे साथ हेलीकॉप्टर्स, गाड़ियाँ और भी यार काफ़ी तगड़ी सिक्योरिटी आ रही है। बाकी यार लेस्टर को भी मैंने अपने पूरे काम पे लगा दिया है, वो भी अपनी यार पूरी FEMALE MAFIA की लोकेशन ट्रैक करने की कोशिश कर रहा है। क्योंकि यार आपको पता है कि यार नॉर्थ यैंकटन में अपने को वो बंदा मिला था जिसने बताया था कि यार ये जो FEMALE MAFIA है इसने लॉस सैंटोस के अंदर अपना एक ये सीक्रेट बेस बना लिया है। तो यार अपने को जल्दी से जल्दी से उस सीक्रेट बेस की लोकेशन ट्रैक करनी होगी और वहाँ पर जाकर रेड करनी होगी ताकि यार अपन FEMALE MAFIA को जल्दी से जल्दी ढूंढ पाएँ। अभी देखते हैं कि यार अपने को वो बेस जल्दी से जल्दी मिलता है या फिर नहीं।
बाकी यार वैसे तो मैंने लॉस सैंटोस में काफ़ी तगड़ी सिक्योरिटी, मतलब वैसे काफ़ी गार्ड्स वगैरह भेज रखे हैं जो कि यार वो टन जो कि उस सीक्रेट बेस को ढूंढ रहे हैं। I think यार बहुत जल्द ना अपने को वो सीक्रेट बेस मिल जाएगा। तो फाइनली यार ये मैं गवर्नमेंट फैसिलिटी पहुंच चुका हूं। अभी जल्दी से एंटर करते हैं। बाकी यार तुम देख पा रहे हो मैं एंटर तो हो चुका हूं और यहाँ पर तो कोई सिक्योरिटी ही नहीं लगी हुई। भाई उस दिन तो यार यहाँ पर कितनी तगड़ी सिक्योरिटी लगी हुई थी। खैर छोड़ो यार, अभी जल्दी से एंटर करते हैं। बाकी यार मुझे लग रहा है कि यार इस गवर्नमेंट फैसिलिटी में है ना अपने को बहुत तगड़े तगड़े प्रूफ्स मिलने वाले हैं जिससे यार अपन FEMALE MAFIA तक पहुंच पाएंगे। तो चलो यार इस गेट से एंटर कर लेते हैं। तो फाइनली यार ये मैं गवर्नमेंट फैसिलिटी आ चुका हूँ। बाकी यार अभी जल्दी से मेरे को ऊपर जाना होगा और सारे प्रूफ्स इकट्ठे करने होंगे, क्योंकि यार जितने भी सर्वर्स हैं ना वो ऊपर वाले रूम में हैं। तो यार यहाँ से मैं सोच रहा हूँ कि यार पहले ऊपर जाने से पहले ना मैं यहाँ पर जितने नीचे वाले रूम है ना उनको भी छान लूँ। तो चलो यार पहले वाले रूम में मैं आ चुका हूँ और यहाँ पर तो लिटरली मेरे को कुछ भी नहीं दिख रहा। तो यार ये बाहर वाली साइड I think मेरे को कुछ ना कुछ मिल सकता है। खैर यार ये वाला डोर भी लॉक है अभी। अभी जल्दी से यहाँ से बाहर चलते हैं क्योंकि यार मुझे लग रहा है कि यार यहाँ पर अपने को कुछ भी नहीं मिलने वाला। खैर छोड़ो यार, अभी जल्दी से ऊपर चलते हैं। ऊपर वाली साइड पे काफ़ी सर्वर्स हैं, उन सर्वर से मेरे को कुछ ना कुछ तो मिल जाएगा। तो चलो यार ये मैं सर्वर वाले रूम में आ चुका हूँ। बाकी यार मुझे लग रहा है कि यार यहाँ पर जितने भी सर्वर्स थे ना वो तो ऑफ हो चुके हैं। बाकी यार लास्ट वाली टाइम में जब आया था तब तो यार यहाँ पर काफ़ी सर्वर्स ऑन थे, पर यार तुम देख पा रहे हो यहाँ पर तो लाइट ही चली गई। बाकी यार अंधेरे में मेरे को कुछ भी नहीं दिख रहा। बाकी यार तुम देख पा रहे हो यहाँ के जितने भी कंप्यूटर्स थे ना वो भी ऑफ हैं। तो यार मुझे तो समझ नहीं लग रही कि यार इन बंद कंप्यूटर से मैं डाटा कैसे चुराऊंगा। तो चलो यार ये मैं गलत वाले रूम में आ चुका हूँ। अभी जल्दी से यार मेरे को कोई ऐसा कंप्यूटर देखना होगा। तो यार ये लाइट तो आ चुकी है, अभी जल्दी से मेरे को कोई ऐसा कंप्यूटर देखना होगा जो कि ऑन हो और जिससे मैं सारा डाटा चुरा सकूँ। तो चलो यार ये एक स्क्रीन मेरे को ऑन लग रही है, खैर इसको अभी छोड़ो, अभी अपन सारे सर्वर्स को देख लेते हैं जो कि यार अपने को ऑन मिलने वाले हैं। बाकी यार तुम देख पा रहे हो इधर वाली साइड तो मेरे को कोई भी सर्वर ऑन नहीं दिख रहा। तो यार मुझे समझ नहीं लग रही कि यार यहाँ के जितने भी सर्वर्स थे उनको बंद क्यों करा गया है। बाकी यार तुम देख पा रहे हो यहाँ पर कोई भी सर्वर ऑन नहीं है। यहाँ पर एक ये स्क्रीन है जो कि यार मेरे को अभी ऑन दिख रही है। मैं सोच रहा हूँ कि यार स्क्रीन के अंदर ही देख लेते हैं कि यार अपने को क्या-क्या इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है। तो चलो यार स्क्रीन के अंदर जल्दी से मैं देख लेता हूँ कि यार अपने को क्या-क्या इन्फॉर्मेशन मिलेगी। तो यार ये स्क्रीन तो बहुत काम की निकली। इस स्क्रीन का सारा डाटा मैंने देख लिया है और इस स्क्रीन के डाटा से मेरे को ये पता लगा है कि यार मिलिट्री बेस के नीचे एक बहुत सीक्रेट टनल बनाई गई है। I don't believe कि यार वहाँ पर ऐसी कोई टनल है। तो यार अभी मेरे को जल्दी से जाके देखना होगा कि यार वहाँ पर कोई सीक्रेट टनल है या फिर नहीं। अगर वहाँ पर कोई सीक्रेट टनल हुई ना तो मे भी यार उसके अंदर FEMALE MAFIA हो सकती है। तो यार अभी जल्दी से मेरे को यहाँ से निकलना होगा और मैं सोच रहा हूँ कि यार यहाँ से निकलने से पहले ना यहाँ की जितनी भी इंफॉर्मेशन है मतलब यार यहाँ पर जितने भी सर्वर है ना सबका डाटा मैं चुरा लूँ। वैसे तो यार मैं अपनी HARDDISK लेके आया हूँ, मैं देखता हूँ कि यार वो सारा डाटा मैं इसके अंदर डाल सकता हूँ या फिर नहीं। तो चलो यार यहाँ पर मैं ट्राई कर लेता हूँ कि यार यहाँ पर जितनी भी इनकी HARDDISK और सर्वर लगे हैं ना उसका डाटा मैं अपनी HARDDISK में डाल सकूँ। तो यार यहाँ पर जितने भी सर्वर ऑन थे ना सबका डाटा मैंने अपनी HARDDISK में डाल लिया है और वो सारी HARDDISK मैंने इस बैग में डाल ली है। तो चलो यार जल्दी से मेरे को भी यहाँ से निकलना होगा। बाकी यार अभी जल्दी से मेरे को जाके ना मिलिट्री बेस में चेक करना होगा कि यार अपने को इस HARDDISK में क्या क्या इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है। बाकी यार अभी मेरे को उस टनल के बारे में जाके पता करना होगा। बाकी यार ये मैं कौन सी अजीब सी लोकेशन में आ चुका हूँ, तो यार मुझे नहीं पता कि यार ये लोकेशन कौन सी है। पहले जब मैंने दरवाज़ा खोला था तो यार मैं इस लोकेशन पे नहीं आया था, तो यार इस लोकेशन में मेरे को एंटर करना चाहिए या फिर नहीं। तो यार अभी मैं सोच रहा हूँ कि यार एंटर कर ही लेते हैं। तो यार ये मैं कौन से अजीब से एरिया में आ चुका हूँ, तो यार अभी जल्दी से मेरे को इस एरिया में जाना होगा और जाके देखना होगा कि यार अपने को इस एरिया में क्या मिलने वाला है। बाकी यार ये एरिया कितना अजीब है, तुम देख पा रहे हो यहाँ पर काफ़ी सर्वर्स लगे हुए हैं और काफ़ी तगड़े तगड़े वेपन्स भी रखे हुए हैं। तो यार अभी अंदर चलते हैं और जाके देखते हैं कि यार एंड मोमेंट पे अपने को क्या मिलेगा। तो यार यहाँ पर ये एरिया तो मेरे को काफ़ी तगड़ा लग रहा है, मुझे यार किसी भी चीज़ से पंगा नहीं लेना होगा। बाकी यार ये तो मैं कोई कंट्रोल रूम में आ चुका हूँ और भाई मैं कहाँ घुसे जा रहा हूँ मेरे को लिटरली बिल्कुल नहीं पता। तुम देख पा रहे हो इतने तगड़े तगड़े ये सर्वर के रूम्स आई जा रहे हैं, यहाँ पर कोई बंदा तो नहीं है, पर यार ये रूम काफ़ी तगड़े मेरे को लग रहे हैं। पर यार मेरे को लिटरली नहीं पता कि मैं कहाँ घुसी जा रहा हूँ। तो यार यहाँ पर काफ़ी तगड़े तगड़े क्रेट्स भी पड़े हुए हैं। I think यार इसके अंदर काफ़ी वेपन्स वगैरह हो सकते हैं। तो यार अभी मेरे को जल्दी से जाना होगा और देखना होगा। बाकी यार ये तो मैं कोई अजीब से रूम में आ चुका हूँ। तो यार ये तो मेरे को कोई तगड़ी सी मशीन लग रही है। तो यार I think मेरे को इस मशीन से पंगा नहीं लेना चाहिए। तो यार अभी जल्दी से जाके मैं लेस्टर से कॉल कर लेता हूँ और उससे पूछता हूँ कि यार अपने को आगे क्या करना चाहिए। बाकी यार मुझे लग रहा है कि यहाँ पर आके तो मैं फंस चुका हूँ। तुम देख पा रहे हो यार यहाँ पर बाहर जाने का रास्ता तो मेरे को नहीं मिल रहा। तो चलो यार यहाँ पर मैं रुक लेता हूँ और फटाफट से लेस्टर को कॉल करता हूँ और पूछता हूँ कि यार अपने को क्या करना चाहिए। बाकी यार तुम देख पा रहे हो ये लोकेशन लिटरली कितनी खतरनाक है। तो चलो यार ये मैंने फ़ोन निकाल लिया, अभी जल्दी से लेस्टर को मैं कॉल कर लेता हूँ। तो चलो यार लेस्टर से मैंने बात कर ली है, वो बोल रहा है कि यार यहाँ पर अपने को किसी भी चीज़ से पंगा नहीं लेना है और जल्दी से जल्दी मेरे को यहाँ से निकलना होगा। और फाइनली यार ये मैं गवर्नमेंट फैसिलिटी से बाहर आ चुका हूँ। तो यार अभी जल्दी से मेरे को गाड़ी में बैठना होगा और जाना होगा मिलिट्री बेस, क्योंकि यार मिलिट्री बेस जाके ही अपने को क्लियर होगा कि यार वो HARDDISK के अंदर अपने को क्या मिलने वाला है। और साथ में यार अपने को ये भी क्लियर हो जाएगा कि यार वहाँ पर कोई ऐसी टनल है या फिर नहीं। बाकी यार लेस्टर को मैंने कॉल पे इंटीमेट कर दिया है कि यार अपने जितने भी सोल्जर है ना मिलिट्री बेस में उनको भी काम पे लगा दे, ताकि यार अपने को वो सीक्रेट टनल जल्दी से मिल जाए और अपन FEMALE MAFIA को जल्दी से जल्दी मार सकें। तो यार अभी देखते हैं कि यार अपने को FEMALE MAFIA वहाँ पर मिलती है या फिर नहीं।
तो चलो यार ये मैं मिलिट्री बेस पहुंच चुका हूं। तो यार अभी जल्दी से मेरे को इस गाड़ी को साइड पे पार्क करना होगा और उस टनल को ढूंढना होगा। बाकी यार तुम्हें पता है कि यार ये मिलिट्री बेस लिटरली काफ़ी बड़ा है, तो यार उस टनल को ढूंढना इतना ईजी नहीं होने वाला। बाकी यार मैंने तो एक बहुत तगड़ा प्लान बना लिया है। मैं सोच रहा हूँ कि यार ऐसे उस टनल को ढूंढना इतना ईजी नहीं है, इसलिए मैं सोच रहा हूँ कि यार यहाँ पर मैं अपना ड्रोन निकाल लूँ और उस ड्रोन से अपन देख लेते हैं कि यार अपने को कोई शक वाली जगह लगती है या फिर नहीं। जिस जगह पे मेरे को शक होगा वहाँ पर जाके मैं पर्सनली चेक कर लूँगा यार अपने को वो टनल का रास्ता मिलेगा या फिर नहीं। बाकी यार तुम देख पा रहे हो यहाँ पर तो मेरे को कोई भी टनल नहीं दिख रही। तो चलो यार यहाँ पर मैं ड्रोन को थोड़ा डाउन कर लेता हूँ। तो यार यहाँ पर भी मेरे को कोई टनल नहीं दिख रही। तो यार यहाँ पर तो मेरे को किसी भी एरिया पे शक नहीं हो रहा, क्योंकि यार ये सारे एरिया से तो मैं बहुत वाकिफ हूँ। तो यार यहाँ पर तो भाई लिटरली कोई भी एरिया मेरे को ऐसा नहीं दिख रहा जहाँ पर मेरे को शक हो। तो यार यहाँ पर ऑलमोस्ट सारा एरिया तो सही है, पर यार एक मिनट, ये एरिया क्या भाई, एक मिनट, ये मुझे कुछ अजीब सा लग रहा है। वैसे तो यार मैंने इसको काफ़ी बार देखा है, नोट किया है, पर यार ये एरिया मेरे को थोड़ा अजीब लग रहा है। मुझे लग रहा है कि यार उस पाइप के अंदर ना कुछ ना कुछ गलत तो है, क्योंकि यार काफ़ी बार मैंने उस पाइप को नोट तो किया है, पर यार मैं सोचता था कि यार ये नॉर्मल पाइप होगा, पर यार अभी तो मेरे को ये नॉर्मल पाइप नहीं लग रहा। तो यार अभी जल्दी से मेरे को उस लोकेशन पे जाना होगा और देखना होगा कि यार वो नॉर्मल पाइप है या फिर नहीं। तो यार ये मैं पाइप के पास तो आ चुका हूँ। बाकी यार तुम देख पा रहे हो ये पाइप तो लिटरली कितना बड़ा है। I don't think so यार ये पाइप के पास मैं जा पाऊंगा। बाकी यार तुम देख पा रहे हो इस पाइप के अंदर जाना तो बिल्कुल पॉसिबल नहीं है। तो यार यहाँ पर मैं सारे आर्मी वाले से पूछ लेता हूँ कि यार इसके अंदर अपन जा सकते हैं या फिर नहीं। बाकी यार मैं सोच रहा हूँ कि यार ये सीढ़ियाँ लगा के पक्का अपन इसके अंदर जा सकते हैं। तो फाइनली यार ये पाइप के अंदर मैं आ चुका हूँ और ये मैंने जंप कर दिया। और भाई ये मैं कहाँ आ चुका हूँ? लिटरली ये तो सही में टनल बनी हुई है। मैंने तो यार बिल्कुल भी एक्सपेक्ट नहीं किया था। तुम देख पा रहे हो यहाँ पर तो यार पूरी टनल बनी हुई है। तो यार मुझे लग रहा है कि यार मे बी FEMALE MAFIA यहाँ पर हो सकती है। तो यार अभी जल्दी से मेरे को यहाँ से जाना होगा। बाकी यार तुम देख पा रहे हो सामने वाली साइड पे तो काफ़ी लड़कियाँ खड़ी हुई हैं। मुझे लग रहा है कि यार पक्का ये टनल ना FEMALE MAFIA की ही है। तो यार अभी जल्दी से मैं अंदर चलता हूँ। तो चलो यार ये मैं टनल के अंदर तो आ चुका हूँ। बाकी यार तुम देख पा रहे हो इस टनल के अंदर सिक्योरिटी काफ़ी टाइट लगाई गई है। तो यार इस सिक्योरिटी को चकमा देने के लिए अपने पास एक बहुत तगड़ा आइडिया है। मैं सोच रहा हूँ कि यार जल्दी से मैं ये जनरेटर को ऑफ कर दूँ। तो यार ये मैं जनरेटर को ऑफ कर देता हूँ। बाकी यार सामने वाली साइड पे एक ही एक गार्ड खड़ी थी। तो यार अभी जल्दी से मेरे को साइड पे होकर ये जनरेटर बंद करना होगा। और फाइनली यार ये जनरेटर तो मैंने बंद कर दिया है। अब तो यार यहाँ पर मेरे को कोई भी आंटी मतलब कोई भी गार्ड नहीं देख पाएगा। तो यार अभी जल्दी से मेरे को अंदर वाली साइड पे जाना होगा और बहुत ध्यान ध्यान से जाना होगा ताकि यार यहाँ पर किसी भी गार्ड को मेरे ऊपर शक ना हो। तो यार यहाँ पर तुम देख पा रहे हो सामने वाली साइड पे एक गार्ड है। तो यार I think मेरे को इस वाली साइड से जाना होगा। इधर वाली साइड पे मेरे को बहुत कम गार्ड्स दिख रहे थे।
I don't think so यार यहाँ से मैं घुस पाऊंगा, क्योंकि यार तुम देख पा रहे हो सामने वाली साइड पे दो दो गार्ड मेरे को दिख रहे हैं। तो यार मेरे को कोई और तगड़ा सा प्लान बनाना होगा जिससे मैं FEMALE MAFIA तक पहुंच सकूं। बाकी यार इधर वाली साइड पे सिर्फ एक ही गार्ड मेरे को दिख रहा है जिससे मैं अंदर जा सकता हूं। बाकी यार एक गार्ड तो इधर वाली साइड भी है, खैर कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो यार एक मेरे को ये अकेली गार्ड मिल चुकी है, इसको मैंने शूट कर दिया और भाई यहाँ पर सारे गार्ड्स एक्टिव हो चुके हैं। तो यार यहाँ पर मेरे को ये गन निकालनी होगी और यहाँ पर जितने गार्ड्स आने वाले हैं ना सबको मैं मार दूंगा। बाकी यार अभी तक तो इनका कोई भी जनरेटर ऑन नहीं हुआ, जैसे ही इनका जनरेटर ऑन हो जाएगा ना तो यार यहाँ पर सारे बंदे मेरे को देख पाएंगे और ये तो मेरे को नहीं छोड़ने वाले। और मुझे लग रहा है कि यार मे बी FEMALE MAFIA भी यार यहाँ से भाग सकती है। तो यार ये मैंने फ्लेयर गन निकाल ली। अभी यार यहाँ पर मेरे को शोर नहीं मचाना और इस फ्लेयर गन से ही सारे बंदों को मारना होगा। तो चलो यार यहाँ पर मैंने तीन चार शॉट तो निकाल दिए। तो चलो यार यहाँ पर भी सारे बंदों को ना मैं फ्लेयर गन से ही मारने वाला हूँ। और भाई यार यहाँ पर तो लाइट भी आ चुकी है। तो यार यहाँ पर मेरे को I think gun change कर लेनी चाहिए। पर यार यहाँ पर मेरे पास बिल्कुल भी टाइम नहीं है। पर यार इस मोमेंट पे मुझे लग रहा है कि यार और कोई बंदा आ सकता है। और भाई यहाँ पर कुछ बंदे आ चुके हैं, कुछ नहीं बहुत ज़्यादा ही बंदे आ चुके हैं। तो यार अभी मेरे को बैक जाना होगा और गन चेंज ही करनी होगी। और फाइनली यार ये मैंने अपनी गन चेंज कर ली, क्योंकि यार यहाँ पर सारे के सारे बंदे इंटीमेट हो चुके हैं। इंटीमेट क्या यार, यहाँ पर तो सारे बंदे मेरे ऊपर अटैक कर रहे हैं। बाकी यार तुम देख पा रहे हो इस मोमेंट पे तो यार यहाँ पर कितने ज़्यादा गार्ड्स हो चुके हैं। तो यार मुझे लग रहा है कि यार यहाँ पर FEMALE MAFIA ना भाग सकती है। यार अभी जल्दी से मेरे को FEMALE MAFIA को ढूंढना होगा और उसको जान से मारना होगा। तो चलो यार यहाँ पर मैं सारे बंदों को मार देता हूँ। बाकी यार लिटरली इतने गार्ड कहाँ से आ रहे हैं यार, यहाँ पर तो झुंड के झुंड आई जा रहे हैं। तो यार मेरे को बैक पे जाना होगा क्योंकि यार मैं फ्रंट पे जाके ना इतने बंदों से नहीं लड़ सकता। तो चलो यार इस गार्ड को भी मैंने मार दिया। ऑलमोस्ट यार यहाँ पर फ्रंट वाली साइड पे जितने भी गार्ड्स थे ना उनको तो मैंने मार दिया है। तो यार इस दीवार का कवर लेके ना यहाँ पर जितने और गार्ड्स आने वाले हैं सबको मैं मारने वाला हूँ। बाकी यार कोई बंदा सोच भी नहीं सकता कि यार इस टनल के अंदर इतने ज़्यादा बंदे रहते होंगे। यार यहाँ पर अभी मेरे को बहुत छुप छुप के जाना होगा क्योंकि यार मेरी हेल्थ भी ना काफ़ी कम रह गई है। तो चलो यार यहाँ पर जितने भी गार्ड्स थे उन सबको तो मैंने मार दिया है और कोई गार्ड तो यार यहाँ पर I think नहीं बचा। अभी जल्दी से मेरे को FEMALE MAFIA को ढूंढना होगा और उसको जान से मारना होगा। बाकी यार अभी तक तो मेरे को ये भी नहीं पता कि यार FEMALE MAFIA यहाँ पर है भी है या फिर नहीं। तो चलो यार इधर वाली साइड पे मेरे को कुछ ना कुछ तो लग रहा है। तो यार ये गेट तो लॉक है, अभी जल्दी से मेरे को बाहर जाना होगा और जाके FEMALE MAFIA को ढूंढना होगा। और भाई यहाँ पर ये गार्ड्स दोबारा से आ गए। तो यार मुझे तो समझ नहीं लग रहा यार इतने झुंड के झुंड कहाँ से आ रहे हैं। तो मुझे लग रहा है कि यार इधर वाली साइड पे भी मुझे आवाज़ आ रही थी।
और भाई यहाँ पर भी काफ़ी गार्ड्स आ रहे हैं, तो मुझे यार समझ नहीं आ रहा कि यार इतने तगड़े गार्ड्स आ कहाँ से रहे हैं। ऑलमोस्ट यार यहाँ पर तो मैंने सारे गार्ड्स को मार दिया था। तो चलो यार इन गार्ड्स को भी मैंने मार दिया है। अभी यार मुझे कोई जुगाड़ लगाना होगा जिससे यार मैं उस गेट को खोल सकूं। मुझे लग रहा है कि यार उस गेट के अंदर ना FEMALE MAFIA हो सकती है। तो चलो यार ये मैंने फ्लेयर गन निकाल ली। आई थिंक यार इस फ्लेयर गन से यार मैं इस गेट को पिघला सकता हूँ। तो चलो यार यहाँ पर मैं ये फ्लेयर गन चला देता हूँ। बाकी यार इस फ्लेयर गन से तो ये गेट नहीं पिघल रहा। अभी जल्दी से मेरे को लेस्टर को कॉल करनी होगी, वही मेरे को कोई आइडिया बताएगा कि यार इस गेट को मैं कैसे खोलूं। तो चलो यार लेस्टर से मैंने बात कर ली है। वो बोल रहा है कि यार यहाँ पर जितने भी कंप्यूटर लगे हैं ना और इनका सिस्टम लगा है, सबको मेरे को फेल करना होगा, उसके बाद ये गेट्स खुलने वाले हैं। तो यार यहाँ पर ये कुछ कंप्यूटर हैं जिनको मैं अभी शूट करने वाला हूँ। तो यार ये दो कंप्यूटर मैंने शूट कर दिए, ये तीसरा शूट कर दिया। आई थिंक यार यहाँ पर और भी कुछ डिवाइसेस लगी हुई थी जिनको मेरे को शूट करना होगा, उसके बाद ये गेट्स खुल जाएंगे। आई थिंक यार यहाँ पर एक ये लैपटॉप भी पड़ा हुआ है, इसको भी मैं जल्दी से शूट कर देता हूँ। तो यार ये सब क्यों तो मैंने शूट कर दिया है, पर यार अभी तक तो वो गेट्स नहीं खुले हैं। तो यार यहाँ पर एक ये डिवाइस भी लगी हुई थी। आई थिंक यार अगर मैं इसको शूट कर दूँ इससे भी वो गेट्स खुल सकती हैं। तो चलो यार इसको मैं जल्दी से शूट कर देता हूँ और जल्दी से इसको खोलने की मैं प्रैक्टिस कर। तो फाइनली यार ये सिस्टम को मैंने क्रैक कर दिया। आई थिंक यार अब तो ये गेट खुल सकता है। तो यार अभी जल्दी से मेरे को इस गेट को खोलना होगा। ये मैंने लात मार दी, अभी थोड़ा सा गेट तो खुला था। आई थिंक यार ये गेट ना अभी खुल सकता है। तो यार थोड़ी प्रैक्टिस मेरे को और करनी होगी। और फाइनली यार ये मैं गेट के अंदर एंटर हो चुका हूँ। बाकी यार यहाँ पर भी कितना तगड़ा एरिया बनाया गया है और सामने वाले साइड पे मेरे को एक ही गेट दिख रहा है। आई थिंक यार उस गेट के अंदर मेरे को जल्दी से एंटर करना होगा। यहाँ पर मे बी FEMALE MAFIA हो सकती हैं। तो यार जल्दी से मैं एंटर कर लेता हूँ। और फाइनली मेरे को FEMALE MAFIA मिल चुकी है। इसको भाई बिल्कुल नहीं पता, ये तो आराम से सो रही है। और भाई मैंने इसको ये कुल्हाड़ी मार दी, अबे भाग कर रही है भाई, मैं तो इसको बहुत मारने वाला हूँ। तो यार यहाँ पर मैं इसको पांच छह कुल्हाड़ी मार देता हूँ। यहाँ तो मैंने ये गेट लॉक कर दिया, अब तो ये बाहर भी नहीं भाग पाएगी। तो चलो यार ये मैंने कुल्हाड़ी निकाली हुई है और लिटरली इसके पास तो अभी कोई भी हथियार नहीं है। तो यार अभी जल्दी से मेरे को लेस्टर को कॉल करनी होगी और उसको बोलना होगा कि यार मेरी सारी आर्मी को लेके इस टनल में आ जा, ताकि यार यहाँ पर अपन रेड कर सके और यहाँ के सारे वेपन्स को मैं यहाँ से ले जाऊँ। तो चलो यार यहाँ पर मैंने इसको काफ़ी कुल्हाड़ियाँ चला दी। अभी जल्दी से मेरे को लेस्टर को कॉल करनी होगी। तो चलो यार ये मैंने सिक्योरिटी इंचार्ज को कॉल कर दी और फाइनली यार लेस्टर अपनी सिक्योरिटी को लेके यहाँ पर आ चुका है। तो यार ये FEMALE MAFIA को अपन ने घेर लिया है। तो यार तुम कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि यार अपन को इस FEMALE MAFIA के साथ क्या करना चाहिए। जो लोग तुम बोलोगे मैं वही काम करूंगा इसके साथ। तो चलो यार इस वीडियो को यहीं एंड करते हैं। अगर तुम्हें ये वीडियो अच्छी लगी तो यार वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और घंटा आइकन दबा देना। खुश रहो, बात रहो, मिलते हैं अगली वीडियो में।